Cricket के फैंस और लवर्स के लिए ये बेस्ट सीजन चल रहा है। पूछिए क्यों? क्योंकि एक से बढ़कर एक बैक टू बैक जो सीरीज हो रही है उसका मज़ा ही कुछ और है। और अभी जो फॉर्म में चल रहा है ये देखिए आप, जो road safety world series 2022 जो हो रहा है वो बहुत ही बढ़िया है। इसमें हमें पुराने जो हमारे खिलाड़ी हैं उनका खेल देखने का मौका मिल रहा है। और इसके अलावा कैरेबियन प्रीमियर लीग थी, एक से बढ़कर एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हमारा इंतजार कर रहा है। तो आप ये बखूबी कह सकते हैं त्योहार के सीजन के साथ साथ क्रिकेट का सीजन भी चल रहा है बॉस। और इसी क्रिकेट के सीजन से अप टू डेट रहने के लिए हम लेकर आते हैं होने वाले मैचेस के फुल प्रेडिक्शन, जिसमें शामिल होता है हेड टू हेड से लेकर प्लेइंग 11 तक वो सब कुछ जिसका जानना आपका बेहद जरूरी है। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Cash_Karle अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो तुरंत कर लीजिए, ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं Sri Lanka Legends और Bangladesh Legends के बीच में होने वाले मैच के फुल डिटेल्स। जो मैच होने वाला है 27 सितंबर 2022 को। स्टार्टिंग टाइम रहेगा 3:30 pm IST। Venue है Shaheed Veer Narayan Singh International Stadium. तो ये है इसकी बेसिक सी मैच डिटेल्स। अब हम आपको बताते हैं थोड़ी ज़्यादा डिटेल्स इस मैच के बारे में। तो श्रीलंका टीम की अगर हम बात करें तो Sri Lanka Legends बेहद उम्दा फॉर्म में खेल रही हैं, अनडिफीटेड है। इसने 4 में से 3 मैच जीत लिए हैं और लास्ट मैच बारिश की वजह से प्रभावित हुआ था। तो ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। Bangladesh Legends की बात कर लें तो Bangladesh Legends अभी अपनी खराब फॉर्म से जूझ रही है। 4 में से एक भी मैच इसने अभी तक नहीं जीता है। पिछले मैच की बात करें तो इन दोनों इस मैच के अंदर Sri Lanka Legends ने 42 रनों से जीत दर्ज की थी। तो आपको बता दें कि श्रीलंका का पलड़ा Bangladesh Legends को देखते हुए थोड़ा ज़्यादा भारी है, क्योंकि श्रीलंका बेहद ही बढ़िया फॉर्म में चल रही है। तो पिच रिपोर्ट अब हम आपको बताते हैं नारायण सिंह स्टेडियम की। 2008 में ये मैदान ओपन हुआ था। पैंसठ हजार दर्शक यहां पर बैठकर आसानी से मैच का लुत्फ उठा सकते हैं। इसे Shaheed Veer Narayan Singh international cricket stadium के नाम से भी जाना जाता है। वहीं एक और नाम है इसका, वो है Chhattisgarh international cricket stadium. Ends इसके दो हैं, नॉर्थ एंड और एक है साउथ एंड। लोकेशन है रायपुर इंडिया। टाइम जोन रहेगा UTC plus five thirty. Home to है दिल्ली डेयरडेविल्स छत्तीसगढ़ और फ्लड लाइट इस मैदान पर मौजूद हैं। तो ये है इसके पिच रिपोर्ट। अब हम आपको बताएंगे थोड़ा डिटेल में इस पिच के बारे में कि ये पिच किस तरह से सपोर्ट करेगी। तो आपको बता दें कि ये पिच जो है एक गुड बैलेंस बना के चलती है बैटिंग और बॉलिंग के अंदर। स्पिनर्स को यहाँ थोड़ी ज़्यादा मदद मिलती है और और जो विकेट है उसको गुड सपोर्ट करती है ये पिच। इसलिए आपको बता दूं कि जो बैटिंग है, बॉलर्स हैं, सब आराम से बराबर खेल पाएंगे क्योंकि ये सबको एक्सप्लोर करने का मौका देती है ये पिच। इसके अलावा बरसात होने के चांसेस यहाँ ज़्यादा हैं, तो अगर उसको देखा जाए तो एक स्मार्टर तरीका ये होगा कि जो टीम टॉस जीतेगी उसे बॉल फर्स्ट करना होगा, जिससे कि सेकेंड टाइम में चेज करने के लिए मिल जाएंगे उनको टोटल स्कोर और डीएल मेथड लागू हो सकता है। डीएल मेथड बारिश आने पर सबसे ज़्यादा लागू किया जाता है और उसी से ही रिजल्ट निकाला जाता है, जिससे कि मैच नो रिजल्ट वाला ना रहे। तो स्मार्टर तरीका ये होगा कि जो भी टीम टॉस जीते वो सबसे पहले बॉलिंग करे। इसके अलावा आपको बता दें कि ये पिच काफ़ी शानदार तरीके से अपने प्लेयर्स को खेलने का मौका देती है, तो ये जो मैच होने वाला है वो बड़ा ही दिलचस्प होने वाला है। मौसम की बात कर लेते हैं तो मौसम यहाँ रहेगा 31 डिग्री सेल्सियस, बारिश के आसार 41% हैं, ह्यूमिडिटी है 71% और हवाएं चलेंगी 5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। अब बढ़ते हैं हमारे अगले स्टैट्स की तरफ जो रहेंगे venue stats. T twenty domestic के हम आपको वेन्यू स्टैट्स बताने वाले हैं। जो टी ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो टोटल मैच यहाँ पर खेले गए हैं छः, जिनमें बैटिंग फर्स्ट करके जीत दर्ज की गई है दो और जिनमें सेकंड टाइम में जीत दर्ज की गई है बैटिंग करके वो है चार। टाई इस पिच पर अभी तक एक भी नहीं हुआ है। एवरेज स्कोर की बात कर लेते हैं तो फर्स्ट जो बैटिंग में एवरेज स्कोर रहे हैं वो है एक सौ छियालीस। हाईएस्ट स्कोर है दिल्ली कैपिटल्स के एक सौ चौंसठ पर पांच विकेट। लोएस्ट स्कोर है चेन्नई सुपर किंग्स के एक सौ उन्नीस पर छह विकेट और दो सौ से ज़्यादा सिर्फ एक बार ही इस पिच पर स्कोर किया गया है। तो यहाँ पर मीडियम रन बनते हैं जैसा कि आपने हमारे स्टैट्स में देखा। रिसेंट परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले लेते हैं श्रीलंका की टीम को। तो श्रीलंका ने ये जो चार मैच खेले हैं वो रिसेंट अभी खेले हैं, इसके आधार पर हम आपको बताएंगे कि परफॉर्मेंसेस कैसे रहेंगी टीमों की। तो पहला मैच हुआ था Sri Lanka Legends का साउथ अफ्रीका से, जिसमें श्रीलंका ने जीत दर्ज की थी ग्यारह रनों से। दूसरे मैच में श्रीलंका भिड़ी थी इंग्लैंड से, इंग्लैंड की टीम को हार का सामना करना पड़ा था। श्रीलंका इसमें जीती थी सात विकेट से, तैंतीस बॉलें इस मैच में रह गई थी। तीसरे मैच में भी श्रीलंका ने जीत दर्ज की थी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अड़तीस रनों से। चौथे मैच में श्रीलंका को इंडिया से हार का सामना करना पड़ा, इंडिया ने ये जीता था मैच चौदह रनों से। तो ये है इसकी रिसेंट परफॉर्मेंस। और अब बात कर लेते हैं Bangladesh Legends की रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। तो ये पांच मैच आप देख पा रहे हैं, इन पांचों मैच का रिजल्ट हम आपको बताएंगे। पहला मैच हुआ था बांग्लादेश का इंडिया के साथ, जिसमें रिजल्ट नहीं रहा था। दूसरे मैच में बांग्लादेश भिड़ी थी ऑस्ट्रेलिया से, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने जीत दर्ज की थी तीन विकेट से। तीसरे मैच में बांग्लादेश का सामना हुआ था न्यूजीलैंड से, जिसमें न्यूजीलैंड ने जीत दर्ज की थी आठ विकेट से, नौ बॉलें इस मैच में रह गई थी। चौथे मैच में बांग्लादेश का सामना हुआ था वेस्ट इंडीज से, वेस्ट इंडीज ने इसमें जीत दर्ज की थी छह विकेट से, अट्ठाईस बॉलें इस मैच में रह गई थी। और जो पांचवा मैच हुआ था, आप देख पा रहे हैं, बांग्लादेश का हुआ था साउथ अफ्रीका से, जिसमें साउथ अफ्रीका ने जीत दर्ज की थी 10 विकेट से, 4 बॉलें इस मैच में रह गई थी। तो ये है इसका रीसेंट परफॉर्मेंस ग्राफ और इस ग्राफ को देखते हुए आप अनुमान लगा सकते हैं कि बांग्लादेश अभी किस फॉर्म से गुजर रही है। एक मैच जिसमें रिजल्ट नहीं रहा और बाकी सारे मैच में बांग्लादेश को हार का सामना करना पड़ा, तो इसे अभी बहुत ही खराब फॉर्म से जूझ रही है। अभी अपने खेल पर ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है बांग्लादेश को। हेड टू हेड की बात कर लेते हैं तो लास्ट जो मैच हुआ था उसका हेड टू हेड हम आपको बताते हैं, जिसमें Sri Lanka Legends की टीम ने विनर फ्लैग लिया था और 42 रनों से ये मैच जीता था। अब हम आपको बताएंगे प्लेइंग 11 के बारे में। तो सबसे पहले आपको बताते हैं Sri Lanka Legends की प्लेइंग 11 किस तरह से रह सकती हैं। दिलशान इसके ओपनिंग बैटर हैं, तिलकारत्ने दिलशान इसके कैप्टन हैं। इसके अलावा है उपुल तरंगा, जीवन मैंडिस, चमारा सिल्वा बैटर हैं टीम के। इसके अलावा सनथ जयसूर्या जो कि ऑलराउंडर हैं टीम के, वो भी टीम में लिए जा सकते हैं। इसके अलावा है चतुरंगा, असीला इसुरु और इसके अलावा नुवान और ईशान जयरत्ने जो कि ऑलराउंडर हैं टीम के। तो ये है इसकी शानदार प्लेइंग 11। अब बात करते हैं बांग्लादेश की लेजेंड्स की प्लेइंग 11 के बारे में। तो बांग्लादेश की टीम में मेहराब हुसैन बैटर हैं, आफ्ताब अहमद जो कि ओपनिंग बैटर हैं इस टीम के, और इसके अलावा है खालिद, आलोक कपाली, डीमन, एलिस, अबुल हसन, मोहम्मद शरीफ कैप्टन हैं, और इसके अलावा है नजमुस डोलर और अब्दुल रजाक। तो ये है इसकी प्लेइंग 11। अब हम आपको बताते हैं की प्लेयर्स कौन-कौन से लिए हैं हमने इन मैच के। तो सबसे पहले है आफ्ताब अहमद, जिन्होंने 6 मैचों में 122 रन बनाए हैं। बैटिंग एवरेज है इनका 20.33 और स्ट्राइक रेट है इनकी 135.55। और दूसरे हैं हमारे की प्लेयर खालिद, जिन्होंने 7 मैचों में 91 रन बनाए हैं। बैटिंग एवरेज है इनका 30.33, स्ट्राइक रेट है 108.33। इसके अलावा है अब्दुल रजाक, जिन्होंने 9 मैचों में 7 विकेट लिए हैं। इकोनॉमी रेट है इनका 6 और स्ट्राइक रेट है 23.85। तो ये हैं हमारे के प्लेयर्स। अब इसके अलावा बताते हैं दूसरे की प्लेयर्स के बारे में। तो तिलकारत्ने दिलशान लिए हैं हमने, 10 मैचों में 376 रन बनाए हैं इन्होंने। बैटिंग एवरेज है इनका 47 और स्ट्राइक रेट है 142.96। दूसरे हैं हमारे थरंगा, जिन्होंने 9 मैचों में 299 रन बनाए हैं। बैटिंग एवरेज है इनका 74.75 और स्ट्राइक रेट है 132.30। इसके अलावा है नुवान, जिन्होंने 9 मैचों में 15 विकेट लिए हैं। इकोनॉमी रेट है इनका 6.80 और स्ट्राइक रेट है 11.93। तो ये है हमारे टॉप 6 की प्लेयर्स इस मैच के। तो मैच प्रिडिक्शन की अब बात कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमारे वीडियो में ये पार्ट। तो आपको बता दें कि Sri Lanka Legends बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चल रही है, जैसा कि अभी हमने आपको स्टैट्स के द्वारा भी दर्शाया, और सीरीज़ में काफ़ी दबदबा बनाए के रखी हुई है इन्होंने, और अभी तक इन्होंने जो परफॉर्मेंसेस दी है वो काफ़ी टॉप की दी हैं। और इसके अलावा बात कर लेते हैं बांग्लादेश टीम की, जिन्होंने अभी सारे के सारे मैचेस हारे हैं, एक में भी जीत दर्ज नहीं की है। तो हो सकता है कि अभी इस मैच में भी श्रीलंका का पलड़ा ही ज़्यादा भारी रहे। और इसके अलावा आपको बता दें कि बांग्लादेश की टीम को अपनी टीम के ऊपर, बैटर्स के ऊपर, बॉलर्स के ऊपर काम करने की, ध्यान देने की ज़रूरत है, और हो सकता है कि वो साइन ऑफ कर दे ये मैच जीत कर, क्योंकि मैच ऐसा गेम है, क्रिकेट एक ऐसा गेम है जहां पर लास्ट पलों में भी पासा पलट जाता है। हमारे अकॉर्डिंग मैच प्रेडिक्शन में कौन सी टीम जीतेगी, तो Sri Lanka Legends इस मैच को जीतने वाली है। आपका क्या मानना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा, और ऐसे ही और मैच प्रेडिक्शन के वीडियोस देखने के लिए Cash_Karle को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।